आखिर हम निवास प्रमाण पत्र किस तरीके से बनवा सकते हैं, आखिर इसमें खर्चा कितना आता है और आखिर इसके लिए कौन-कौन से हमें डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है। तो चलिए आज की इस video में हम जानने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं निवास प्रमाण पत्र होता क्या है। जहाँ के आप निवासी होते हैं वहीं का ही आपका निवास प्रमाण पत्र यानी कि बनता है। वो इस चीज़ को साबित करता है कि आखिर आप वहाँ के निवासी हैं। इसी के साथ में आखिर निवास प्रमाण पत्र बनवाने में खर्चा कितना आता है, लगभग 50 से 100 रुपये तक का आपका खर्चा आ जाएगा, ठीक है। इसमें डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगते हैं, जैसे कि राशन कार्ड है, आधार कार्ड है, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारे तरीके हैं जो कि आप निवास बनवा सकते हैं। तो वो सारी बातें जानने के लिए इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और इस video में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। इस video को शेयर ज़रूर कर दें अपने फ्रेंड के साथ, अगर उन्हें भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही है निवास प्रमाण पत्र बनवाने में तो इस video को देखकर और वो अच्छी तरीके से समझ जाएंगे, ठीक है, कि आखिर प्रमाण पत्र किस तरीके से बनवाना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप पुत्र पुत्री हैं तो आप, आपके पास आधार कार्ड होगा, आप उसी से ही निवास को बनवा सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका है, आप अपने पापा के जो कि राशन कार्ड है उसके ज़रिए बनवा सकते हैं, या फिर आपके जो पापा हैं तो उनके कोई भी डॉक्यूमेंट है और आपका वहाँ पर नाम चढ़ा हुआ है तो उसके ज़रिए भी आप वहाँ पर बनवा सकते हैं। अब यहाँ पर लड़के का जो निवास है वो तो यहाँ पर लगभग सेम ही रहता है, पर जहाँ पर जो दिक्कत आती है वो आती है लड़कियों के लेकर, ठीक है, क्योंकि लड़कियाँ जब अपने मम्मी पापा के घर पे होती हैं तब तो यह है कि उनका जो निवास है वो वहीं का ही बनता है, ठीक है। पर जब दिक्कत तब खड़ी होती है जब वो उनकी शादी होती है और वो जब वहाँ पर ससुराल में जाती हैं तो उनका जो आधार कार्ड है उसका एड्रेस चेंज होता है, या फिर राशन कार्ड बनवाना होता है, या फिर कोई अन्य डॉक्यूमेंट बनवाना होता है तो वहाँ पर उन्हें एड्रेस चेंज कराना होता है, ठीक है। जैसे ही वो ससुराल में पहुँच जाती हैं तो वहाँ पर उन्हें सत्यापन करना होता है। अब सत्यापन आप किस तरीके से करवा सकते हैं, या तो विधायक के ज़रिए से करा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर सरपंच जो गांव का होता है यानी कि प्रधान होता है तो आप उसके ज़रिए करा सकते हैं। इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन लिखवानी होती है और वहाँ पर प्रधान की जो कि सिग्नेचर और उसके मोहर और इसी के साथ में डेट आपको वहाँ पर लिखवानी होती है। अब वो किस तरीके से लिखवानी होती है वो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो आपको ग्रामीण में ही अगर आप रह रहे हैं तो वहाँ पर आप प्रधान की हेल्प ले सकते हैं, विधायक का तो यह है कि थोड़ा दूर हो सकता है, ठीक है। और आप विधायक के आसपास रहती हैं तो आप विधायक की भी हेल्प ले सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर एप्लीकेशन एक फॉर्म बनाया है, ठीक है, और उसके बाद में इसी तरीके से आपको लिखना है और किस तरीके से यहाँ पर लिखना है वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप सादा पेज लेंगे, उसके बाद में आप यहाँ पर लिखेंगे निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, दो लाइनें खींच देंगे। उसके बाद में प्रमाणित किया जाता है कि अगर आप यानी कि पत्नी है, ठीक है, तो पत्नी वाले ऑप्शन पर टिक करना है, यहाँ पर अपना नाम लिख देना है, ठीक है, जो भी आपका नाम है। उसके बाद में आप किसकी पत्नी हैं वो आप यहाँ पर नेम लिखेंगी, ठीक है। उसके बाद में आप ग्रामीण यानी कि किस ग्रामीण यानी कि कहाँ का आप एड्रेस रखवाना चाहती हैं, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद में पोस्ट, जिला और के निवासी हैं, ठीक है। इसी के साथ में आप किसकी पत्नी हैं आप चाहें तो यहाँ पर लिख सकती हैं, ठीक है, हालांकि इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसी के साथ में मैं इन्हें यानी कि अगर आप प्रधान जी के पास जा रहे हैं तो वो आपको कितने समय से जानते हैं, ठीक है, यानी कि एक साल से जानते हैं, दो साल से जानते हैं, तीन साल से जानते हैं, तो वो आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक साल से भली भांति जानता हूँ, ठीक है, व मैं पहचानता हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक फ़ोटो लगा देना है और इसी के साथ में प्रधान जी का नेम और यहाँ पर डेट, इसी के साथ में प्रधान जी की एक मोहर लगवा लेना है और अपने फ़ोटो पर भी एक लगवा लेना है, ठीक है। तो इससे यह है कि गांव के प्रधान जी होते हैं वो इस चीज़ को भली भांति लिख कर दे रहे हैं कि हाँ ये मेरे गांव में रहती हैं और इनकी शादी हो चुकी है और ये इनकी पत्नी है और मैं इन्हें इतने समय से जानता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ वो यहाँ पर लिख कर दे रहे हैं। उसके बाद में आप ऑनलाइन जनसेवा केंद्र पर जाएंगे जहाँ पर भी निवास प्रमाण पत्र बनते हैं, इस चीज़ को चेक करेगा, हो सकता है वो प्रधान से कॉन्टैक्ट करे, ठीक है। उसके बाद में जो लेखपाल है वो यहाँ से जारी कर देगा और आपके पास 10 से 15 दिन में जो निवास है वो बनकर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप निवास बनवा सकते हैं। उसके बाद में आप सारे काम करवा पाएंगे, जैसे कि निवास के जरिए से ही, क्योंकि वो तहसील से बना हुआ होता है तो उसके ज़रिए ही आप यहाँ पर जैसे कि आधार कार्ड में अपना एड्रेस चेंज करा सकते हैं और उसी के साथ में आप यहाँ पर राशन कार्ड बनवा सकते हैं। राशन कार्ड बनवाने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि पत्नी का आधार, इसी के साथ में पति का और इसी के साथ में आय, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट लगते हैं तो आप राशन कार्ड बनवा सकते हैं। इससे related मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है, उस आर्टिकल को भी पढ़ सकते हैं। तो video अगर आपको अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।